नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। Bhagalpur पुलिस ने भाई की हत्या के आरोपी भाई को ससुराल से किया गिरफ्तार, हथियार बरामद, एसएसपी ने दी जानकारी। नगर निगम कार्यालय गेट के समीप विरोध प्रदर्शन के दौरान एक व्यक्ति ने राजद नेत्री का खींचा फोटो, जमकर हुआ हंगामा। पूरे देश में श्रद्धा और उत्साह के साथ किया जा रहा है विघ्नहर्ता गणेश का पूजन। कोरोना के कारण बड़े स्तर पर नहीं हुआ कार्यक्रम का आयोजन। Banka में बम बनाने के दौरान हुआ विस्फोट, एक की हुई मौत, दूसरे की हालत गंभीर। और गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजा बेला गांव, मामूली विवाद को लेकर हुई गोलीबारी। अब समाचार विस्तार से। 18 जुलाई की शाम बबरगंज थाना अंतर्गत अलीगंज सब्जी मंडी के सामने प्रवीण शाह हत्याकांड के हत्यारे छोटे भाई रमेश को पुलिस ने गोड्डा स्थित उसके ससुराल से गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही गिरफ्तार युवक के पास से पुलिस ने हत्या में प्रयुक्त देशी कट्टा बरामद किया है। बता दें कि गिरफ्तार होने के बाद हत्यारे भाई ने अपना अपराध कबूल कर लिया। घटना को लेकर वरीय पुलिस अधीक्षक आशीष भारती ने बताया कि दोनों भाई के बीच जमीन को लेकर काफी दिनों से विवाद चल रहा था, जिस कारण हत्या की घटना को अंजाम दिया गया। वहीं आरोपी ने कहा कि उसका भाई पत्नी के ऊपर तेजाब डालने और उसे जान से मारने की धमकी दे रहा था, जिस कारण आक्रोश में रमेश ने अपने भाई की गोली मारकर हत्या कर दी।
बबरगंज थाना अंतर्गत अलीगंज चौक के पास प्रवीण शाह, जो कि हबीबपुर थाना क्षेत्र के गंगटी का रहने वाला था, उसकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इस मामले में मृतक की पत्नी के द्वारा कांड दर्ज कराया गया था और पुलिस के द्वारा तत्कालिक तुरंत उसमें अनुसंधान प्रारंभ किया गया और पाया गया कि यह मामला जमीन विवाद से संबंधित है। भाई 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 के बीच में जमीन विवाद था, जिसमें पूर्व में भी विवाद हुआ था और उसी में जो मृतक के भाई के द्वारा यह घटना कारित की गई है।
Bhagalpur नगर निगम कार्यालय के समीप शनिवार को राजद कार्यकर्ताओं ने एक व्यक्ति की जमकर पिटाई कर दी, जिसके बाद घटनास्थल पर अफरा तफरी मच गई। दरअसल स्वच्छता सर्वेक्षण में Bhagalpur नगर निगम को 379वां रैंक मिलने के बाद राजद कार्यकर्ता विरोध जताने निगम कार्यालय के गेट पर जमा हुए और निगम प्रशासन के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। इसी दौरान एक व्यक्ति ने राजद नेत्री की फोटो अपने मोबाइल से खींच ली, जिसके बाद राजद कार्यकर्ता आक्रोशित हो गए और व्यक्ति की जमकर पिटाई कर दी। राजद नेत्री निशु सिंह ने कहा कि गलत इरादे से उनकी फोटो खींची गई थी। वहीं घटना की सूचना मिलते ही जोगसर पुलिस मौके पर पहुंची और व्यक्ति को हिरासत में ले लिया। Bhagalpur समाहरणालय स्थित समीक्षा भवन में शनिवार को मुहर्रम पर विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस एवं प्रशासनिक अधिकारियों की बैठक आयोजित हुई। इस दौरान कोविड-19 को ध्यान में रखते हुए मुहर्रम पर निकलने वाले तजिया या अन्य जुलूस पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाने पर चर्चा की गई।
इसके अलावा विभिन्न अखाड़ों के साथ मस्जिदों एवं अन्य सार्वजनिक स्थानों पर प्रशासनिक अधिकारियों के साथ पुलिस अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति का निर्देश दिया गया। बैठक में senior SP Ashish Bharti, Naugachia SP Swapna ji Meshram, Kahalgaon एवं naugachiya के एसडीएम समेत अन्य प्रशासनिक अधिकारी मौजूद थे। पूरे देश के साथ साथ भागलपुर में भी गणेश चतुर्दशी के मौके पर शनिवार को माहौल भक्ति में दिखा। कहा जाता है कि इस दिन विघ्नहर्ता श्री गणेश का जन्म हुआ था। इस मौके पर जिले भर में पूरी श्रद्धा एवं भक्ति के साथ गणेश चतुर्दशी का त्योहार मनाया गया। हालांकि कोरोना महामारी की वजह से इस वर्ष गणेश पूजा का आयोजन बड़े स्तर पर नहीं हो सका, पर उनके भक्तों ने घर में ही उनकी मूर्तियां स्थापित कर श्रद्धापूर्वक उनकी पूजा की। जिले में विभिन्न स्थानों पर भक्तों ने भगवान गणेश की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित किया और लड्डू भोग लगाकर सारे विघ्न हरने की कामना की। Banka के गलगला गांव में बम बनाने के दौरान विस्फोट हो जाने से मौके पर ही एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि एक अन्य व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना को लेकर बताया गया कि किसी असावधानी की वजह से बम विस्फोट हो गया, जिसमें मिंटू यादव नामक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि घटना में मुकेश यादव का हाथ उड़ गया है। ये दोनों बम क्यों बना रहे थे, इसके पीछे की वजह को लेकर अब तक कोई खुलासा नहीं हो पाया है। इधर Banka सदर थाना पुलिस मौके पर पहुंचकर तहकीकात कर रही है। Banka फुल्ली डूमर के कैथा पंचायत अंतर्गत बेला गांव में शुक्रवार की रात मामूली विवाद में एक पक्ष अपने छत पर से रुक रुक कर रात भर गोली चलाता रहा। गोलियों से दूसरे पक्ष के घरों की दीवारों में दर्जनों सुराग बन गई है। हालांकि रात भर हुई गोलीबारी में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। मामले को लेकर दूसरे पक्ष की पूनम देवी ने संजीव कुमार, विनय कुमार, विकास कुमार, विमल कुमार, अरुण कुमार, लालू यादव समेत 14 नामजद आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कराया है। बता दें कि घटनास्थल पर शांति बनाए रखने के लिए पुलिस कैंप कर रही है। जानकारी के अनुसार सड़क पर भैंस बांधने को लेकर हुई विवाद ने विकराल रूप ले लिया। हालांकि मामले में पुलिस ने 2 युवकों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मतदाता की कोई भी बात
1950 1950,
चाहे शिकायत या सुझाव,
1950 1950,
चुनाव के पहले चुनाव के बाद
1950 1950।
मतदाता सूची में नाम जोड़े के प्रक्रिया, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, बूथ के जानकारी, वोटर कार्ड कैसे बनी, ऐसा सारा सवाल के जवाब मिली 1950 पर। ए चुनाव बस एगो नंबर याद राखी, भारत निर्वाचन आयोग के टोल फ्री मतदाता हेल्पलाइन नंबर 1950।
अब कोनो मतदाता बिहार के कोनो कोना से कार्यालय अवधि में 1950 पर कॉल कर सकता। 1950 से अब मतदाता जानी अपन हक के जानकारी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी बिहार द्वारा जनहित में जारी।
मन की उदासी, नस, सिर दर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, सेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रग्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हेतु संपर्क करें भागलपुर स्थित आनंद क्लिनिक, जो consultant neuropsychiatrist, sexologist, de addiction therapist के मशहूर डॉक्टर ऋषि आनंद की देखरेख में किया जाता है।
अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस इस अस्पताल में EEG, ECT एवं MBT के साथ साथ मरीजों के भर्ती हेतु 24 घंटे AC, non AC, general एवं स्पेशल वार्ड की सुविधाएं उपलब्ध है। आनंद क्लिनिक, लाजपत पार्क, घंटाघर के उत्तर, मोक्षदा स्कूल के समीप, Mashakchak, Bhagalpur, Bihar. Lifeline CT scan and digital X-ray. Doctor Shashikar MD radio diagnosis द्वारा संचालित Lifeline CT scan and digital X-ray में अत्याधुनिक तकनीक से सभी प्रकार के रेडियो डायग्नोसिस की सुविधा पिछले 8 साल से उपलब्ध है। भागलपुर का पहला digital 1.5 tesla whole body MRI scan, multi slice whole body CT scan, अत्याधुनिक अल्ट्रासाउंड मशीन से 2D, 3D, 4D colour Doppler, ultrasound guided पानी निकालना अथवा प्रेगनेंसी का लेवल 1 या लेवल 2 की जांच की सुविधा। डिजिटल एक्सरे से सामान्य एक्सरे के साथ साथ IVP, RGU, HSG की जांच। डिजिटल डेंटल एक्सरे से पूरे जबड़े का OPG। अत्याधुनिक पैथोलॉजी की व्यवस्था, खून, पेशाब आदि जांच के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं। हवादार प्रतीक्षालय एवं शुद्ध पेयजल की व्यवस्था। कोरोना संक्रमण के प्रति सचेत व सुरक्षित व्यवस्था। Lifeline CT scan and digital X-ray का रिपोर्ट सभी बड़े अस्पतालों व डॉक्टरों द्वारा मान्य है। Lifeline CT scan and digital X-ray.
Break के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। भागलपुर मौलाना चक बड़ी महल के समीप शुक्रवार रात अपराधियों ने जमीन कारोबारी इमरान को गोली मार दी, जिसके बाद परिजनों ने घायल को मायागंज में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने उसकी गंभीर स्थिति को देखते हुए उसे पटना रेफर कर दिया।
घटना को लेकर बताया गया कि घर से कुछ ही दूरी पर अपराधियों ने इमरान का रास्ता रोक लिया और गोलीबारी शुरू कर दी। घायल ने रहमत कुरैशी, आफ्ताब, सद्दाम पाशा और पार्षद पति शब्बीर पर गोली मारने का आरोप लगाया है। इधर पुलिस आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है। बता दें कि घटना में इमरान को गर्दन, पीठ और कमर में गोली मारी गई है। भागलपुर हबीबपुर थाना के समीप लोडेड ट्रक के अंदर शव मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई है। घटना को लेकर बताया गया कि मृतक मुन्ना दास तेतरिया सजौर थाना क्षेत्र का निवासी था, जो कोलकाता में मजदूरी करता था। वहीं ट्रक ड्राइवर उपेंद्र दास ने बताया कि शनिवार को कोलकाता से भागलपुर आने के क्रम में ट्रक के अंदर सोए अवस्था में ही उसकी मौत हो गई, जिसके बाद ट्रक ड्राइवर ने परिजनों को घटना की जानकारी दी। वहीं घटना की सूचना मिलते ही हबीबपुर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और शव को सजौर थाना के हवाले कर दिया। इधर मुन्ना की असमय मौत से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
घटना कैसे घटा, ड्राइवर घर पे आए, इन्फॉर्मेशन किए कि आपका लड़का जो है ना गाड़ी में बेहोश पड़ा हुआ है कल से ही। उसके बाद हम लोग जब यहाँ आए, गाड़ी के पास देखे उनका एक्सपायर हो गया है शरीर, और शरीर सब काफी टाइट हो गया है। लगता था कि करीब 8-10 घंटा पहले जो है ना एक्सपायर हो चुका है।
नाथनगर थाना परिसर में नाथनगर इंस्पेक्टर मोहम्मद सज्जाद हुसैन के नेतृत्व में मुहर्रम को लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक में video शिवशंकर राय, अंचलाधिकारी राजेश कुमार तथा खलीफा मुहर्रम कमेटी के मेंबर्स ने तजिया जुलूस नहीं निकालने का निर्णय लिया। बता दें कि नाथनगर के कस्बा, चंपानगर, नरगा, मोमिन टोला एवं विभिन्न इलाकों से मुहर्रम को लेकर भव्य तजिया जुलूस निकाला जाता था, पर कोविड-19 को लेकर इस वर्ष खलीफा मुहर्रम समिति के सदस्यों ने एहतियातन तजिया जुलूस नहीं निकालने की बात कही है। बैठक में नाथनगर पूजा समिति अध्यक्ष पप्पू यादव, जियाउल रहमान, भवेश यादव, अशोक राय, अशफाक अंसारी, सिकंदर आदि मौजूद थे।
शांति समिति की बैठक में यही निर्णय लिया गया है कि जुलूस नहीं निकाला जाएगा, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन होगा और एक जगह अधिक माने ज़्यादा से ज़्यादा लोग नहीं जुटेंगे।
naugachiya इस्माइलपुर बिंदटोली बांध पर 40 करोड़ की लागत से हुआ कटाव रोधी कार्य प्रारंभ से ही अनियमितता को लेकर चर्चा में रहा है। आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों द्वारा सांसद को शिकायत मिलने पर संज्ञान लेते हुए भागलपुर लोकसभा के सांसद अजय मंडल ने अपने कार्यालय के सचिव अभय किशोर सिंह को क्षेत्र परिभ्रमण के लिए भेजा। वहीं निरीक्षण के दौरान सचिव अभय किशोर सिंह ने बताया कि जितने भी कार्य देखे उनमें सिर्फ कमियां ही नजर आ रही है। ऐसा लगता है कि यहां सिर्फ खाना पूर्ति की गई है। वहीं सांसद ने भागलपुर के डीएम को यहां की समस्या से अवगत कराया और कटाव रोधी कार्य में अनियमितता को लेकर कई सवाल उठाए। साथ ही जल संसाधन के अभियंता द्वारा फोन कॉल रिसीव नहीं करने पर कार्रवाई करने की मांग कही।
कोई भी फ़ोन अगर करते हैं तो यहाँ के आदमी जो SDO साहब हैं फ़ोन नहीं उठाते हैं। पूछने पर इन्होंने ये बताया कि हमारे पास सेव नहीं था नंबर और नंबर देख के हम फ़ोन नहीं उठाते हैं। तो मैंने कहा कि आप फ़ोन उठा करके बात तो करते कि फ़ोन है किनका, मैसेज कर रहे हैं, आपको फ़ोन कर रहे हैं, आप लोग फ़ोन पर नहीं उठाते हैं। तो ये हमेशा हर बात को गोल कर जाते हैं और बात को टाल जाते हैं।
naugachiya एसपी स्वप्नाजी मेश्राम के निर्देश पर फरार वारंटियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी अभियान चलाया गया। इस दौरान खरीक थाना अध्यक्ष पंकज कुमार ने गोपालपुर, इस्माइलपुर एवं खरीक में छापेमारी कर 6 फरार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए आरोपियों के पास से पुलिस ने देशी शराब, मोटरसाइकिल और मोबाइल बरामद किया है।
थानाध्यक्ष पंकज कुमार ने बताया कि बिहार विधानसभा चुनाव को देखते हुए अपराधियों की धरपकड़ के लिए छापेमारी अभियान चलाई जा रही है। आरजेडी विधायक विजय कुमार विजय ने शनिवार को Munger सदर अस्पताल का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान अस्पताल के महिला वार्ड आईसीयू एवं चाइल्ड आईसीयू में कई कमियां पाई गई। विधायक विजय कुमार विजय ने कहा कि अस्पताल में डॉक्टरों की कमी रहने के कारण रोगियों का सही से उपचार नहीं हो पा रहा है। साथ ही प्लाज्मा मशीन के लिए अस्पताल में टेक्नीशियन और डॉक्टर्स की जरूरत है। इस संबंध में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से मिलकर समस्या का समाधान किया जाएगा।
उस बार के तुलना में तो हमको लगा बहुत सुधार हुआ है। और हम आए थे, एक्चुअली एक सिजरियन हुआ था बच्चा, उसी के परिवार को देखने के लिए जब हमको सूचना मिली कि उन लोगों को एक कमरे में बंद कर दिया गया है, पानी खाना कुछ नहीं दिया जा रहा है, तो हम आए सिजरियन हुआ, वहाँ बैठे भी प्रसूति वार्ड में इंचार्ज के पास, फिर डीएस को बुलाए तो सारी जानकारी लिए।
और अंत में चलते चलते एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। Bhagalpur पुलिस ने भाई की हत्या के आरोपी भाई को ससुराल से किया गिरफ्तार, हथियार बरामद, एसएसपी ने दी जानकारी। नगर निगम कार्यालय गेट के समीप विरोध प्रदर्शन के दौरान एक व्यक्ति ने राजद नेत्री का खींचा फोटो, जमकर हुआ हंगामा। पूरे देश में श्रद्धा और उत्साह के साथ किया जा रहा है विघ्नहर्ता गणेश का पूजन। कोरोना के कारण बड़े स्तर पर नहीं हुआ कार्यक्रम का आयोजन। Banka में बम बनाने के दौरान हुआ विस्फोट, एक की हुई मौत, दूसरे की हालत गंभीर। और गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजा बेला गांव, मामूली विवाद को लेकर हुई गोलीबारी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।